जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं GlobalConflict. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को पिनाका टू मिसाइल के बारे में बताऊंगा, जो इंडिजिनियसली तैयार होने वाला मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है और ये पिनाका सीरीज का दूसरा ऐसा मिसाइल है जो Indian Army द्वारा अपने बेड़े के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। गवर्नमेंट सोर्सेज की तरफ से बताया जा रहा है कि गवर्नमेंट द्वारा अब पिनाका टू मिसाइलों को भी आर्मी के लिए खरीदा जाएगा और Indian Army के artillery रेजिमेंट में शामिल किया जाएगा। पिनाका टू मिसाइल इसके launcher, battery, command post and associated engineering support equipment के लिए ये ऑर्डर गवर्नमेंट के तरफ से प्राइवेट कंपनी L&T को दिया जाएगा और दोस्तों ये ऑर्डर करीबन चार रेजिमेंट का हो सकता है, जबकि इसके अलावा एडिशनल टू रेजिमेंट का order Tata Strategic Engineering Division को दिया जा सकता है और ये ऑर्डर 2024 तक पूरा होने का संभावनाएं है। दोस्तों, इस बार जो पिनाका टू मिसाइलों को डेवलपमेंट किया गया है, इसमें बहुत सारे इंडिजीनियस इक्विपमेंटों को इंस्टॉल किया गया है, जिनमें इंडिजीनियस navigation सिस्टम के अलावा कुछ और महत्वपूर्ण इक्विपमेंट भी शामिल है। दोस्तों, पिनाका टू मिसाइलों के लिए गवर्नमेंट के तरफ से भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड को साइमल्टेनियसली और एक 126 मिलियन डॉलर का ऑर्डर दिया गया है, जिसके तहत भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड के द्वारा Pinaka project के लिए 330 heavy-duty ट्रक का सप्लाई किया जाएगा। दोस्तों, चलिए अब जानते हैं कि पिनाका टू असल में किस तरीके का मिसाइल है। दोस्तों, पिनाका सीरीज के मिसाइल को मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर या रॉकेट आर्टिलरी कहा जाता है। इस सीरीज के पहले मिसाइल को हम पिनाका वन के नाम से जानते हैं, जबकि पिनाका टू इसका अपग्रेडेड वर्जन है। पिनाका टू रेंज और मारक क्षमता के मामले में पिनाका वन से काफी आगे है और इसका रेंज करीबन 90 किलोमीटर है, जबकि पिनाका वन का रेंज सिर्फ 40 किलोमीटर था, जबकि पिनाका टू के अलावा पिनाका थ्री के ऊपर भी काम किया जा रहा है, जिसका रेंज करीबन 120 किलोमीटर होगा। दोस्तों, इन मिसाइलों को दोस्तों इन आर्टिलरियों को 214 मिलीमीटर के आर्टिलरी कहा जाता है, जिसका लंबाई करीब करीब पांच मीटर और डायमीटर करीब करीब आठ दशमलव चार इंच का है। हर एक रॉकेट लॉन्चर में बारह रॉकेट रहता है, जबकि टोटल बैटरी में बहत्तर रॉकेट रहता है। इसमें से हर एक रॉकेट में करीबन 100 किलोग्राम से लेकर 250 किलोग्राम के अलग अलग तरीके का वॉरहेड रहता है। दोस्तों, इन्हें इस तरीके के ट्रक के ऊपर लगाया जाता है जो किसी भी टेरेन में किसी भी तरीके के सिचुएशन में ऑपरेट कर पाए और दुश्मन के ऊपर तेज गति से हमला करके अपने पोजीशन को भी बदल पाए। तो दोस्तों, माना जा रहा है कि जल्द ही Indian Army को पिनाका सीरीज के पहले मिसाइल के तुलना में और घातक पिनाका टू मिसाइल मिलना शुरू हो जाएगा और जल्द ही हमें पिनाका थ्री को लेके भी बड़ा खबर सुनने को मिलेगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।